नमस्कार, आओ देखते हैं मुद्रा और बैंकिंग के बारे में और RBI के बारे में पढ़ेंगे कि RBI की स्थापना कैसे हुई, RBI के क्या क्या कार्य होते हैं। सबसे पहले जानते हैं मुद्रा के बारे में। मुद्रा पैसे या धन के उस रूप को कहते हैं जिसे दैनिक जीवन में क्रय एवं विक्रय होता है। इसमें सिक्के एवं कागज के नोट दोनों आते हैं। सामान्यतः किसी देश में प्रयोग की जाने वाली मुद्रा उस देश की सरकारी व्यवस्था द्वारा बनाई जाती है। भारत में रुपया व पैसा मुद्रा है। भारत में मुद्रा का विकास। वर्ष 1935 में भारत में पत्र मुद्रा के निर्गमन का अधिकार RBI को मिला। वर्ष उन्नीस में भारत में अशोक स्तंभ वाले नोट जारी किए जाने लगे। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन तक भारतीय मुद्रा 16 आने में विभाजित थी। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में मुद्रा की दशमलव प्रणाली अपनाई गई। वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में से भारतीय पत्र मुद्रा पर महात्मा गांधी का चित्र अंकित किया जाने लगा। वर्तमान में रिजर्व बैंक द्वारा निर्गमन सभी पत्र मुद्राओं पर मुद्रा का मूल्य सत्रह भाषाओं में लिखा होता है। भारतीय मुद्रा का प्रतीक रुपया है। इसकी रचना आईआईटी मुंबई के उदय कुमार ने की थी। 8 नवंबर 2016 को भारत सरकार द्वारा रुपये 1000 और 500 के नोट का विमुद्रीकरण किया गया तथा इन नोटों के बदले 500 तथा 2000 के नए नोट जारी किए गए। भारत में एक रुपये का नोट वित्त मंत्रालय जारी करता है तथा एक के नोट पर वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। वर्तमान समय में भारत में एक, दो, पाँच, दस, बीस, पचास, सौ, दो सौ, पाँच सौ एवं दो हज़ार के नोट प्रचलन में शामिल है। विश्व बाजार में जिस देश की मुद्रा की आपूर्ति की अपेक्षा मांग अधिक होती है उसे दुर्लभ मुद्रा कहते हैं। एग्जाम्पल डॉलर, ब्रिटिश पाउंड इत्यादि। वित्तीय बाजार में शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति वाली मुद्रा गर्म मुद्रा कहलाती है। स्वर्ण बुलियन मान स्वर्ण मूल्य की माप से संबंधित है। भारत में बैंकिंग प्रणाली का विकास। भारत का पहला बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, जिसकी स्थापना यूरोपियन पद्धति पर अलेक्जेंडर एम कंपनी द्वारा 1970 ईस्वी में की गई थी। सीमित देयता पर आधारित भारतीयों द्वारा संचालित पहला बैंक अवध कॉमर्शियल बैंक था, जिसकी स्थापना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में हुई थी। पूर्ण रूप से भारतीय पहला भारतीय बैंक पंजाब नेशनल बैंक था, जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में की गई थी। Reserve bank of India. Reserve bank के बारे में जानते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अधिनियम 1934 के तहत रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 में हिल्टन यंग आयोग की अनुशंसा पर की गई थी। RBI का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था, जिसका मुख्यालय मुंबई में है। RBI के प्रथम गवर्नर सर ओसबोर्न स्मिथ थे। स्वतंत्रता के समय RBI के गवर्नर सी डी देशमुख थे। भारतीय रिजर्व बैंक के प्रमुख कार्यों में प्रमुख है मौद्रिक नीति का संचालन। मौद्रिक नीति का संचालन रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। साख का नियंत्रण, साख का नियंत्रण भी रिजर्व बैंक के द्वारा किया जाता है। मुद्रा निर्गमन।
मुद्रा निर्गमन का कार्य RBI के द्वारा किया जाता है। कितने नोट छपने हैं, नए नोट, पुराने नोट लेने देने, बंद करने, सब RBI के अधीन आता है। बैंकों का बैंक के रूप में कार्य करना, सभी बैंकों पर नियंत्रण RBI का ही होता है। विदेशी विनिमय पर विनिमय पर नियंत्रण कर रखना, विदेशी मुद्रा को भारतीय मुद्रा में बदलने का काम RBI ही करता है। जिन जिन बैंकों में विदेशी मुद्रा बदली जाती है उसका लाइसेंस RBI ही देता है। भारतीय रिजर्व बैंक एक रुपये के सिक्के नोट एवं छोटे सिक्कों को छोड़कर सभी नोटों का निर्गमन करता है। RBI भारत में नोट निर्गमन हेतु न्यूनतम कोष प्रणाली की पद्धति अपनाता है। RBI मात्रात्मक एवं गुणात्मक उपकरणों द्वारा मौद्रिक नीतियों का संचालन करता है। मात्रात्मक उपकरण कौन कौन से होते हैं उनके बारे में देखेंगे। उसमें आता है बैंक दर, repo rate, reverse repo rate, नकद आरक्षित अनुपात, वैधानिक तरलता अनुपात तथा खुले बाजार की क्रियाएं शामिल है। जबकि गुणात्मक उपकरणों में साख की राशनिंग, साख अधिकृत नैतिक सलाह व निर्देश आदि शामिल है। बैंक दर देखते हैं। रिजर्व बैंक का सामान्य ब्याज दर पर वाणिज्यिक बैंकों को पैसा उधार देता है, वह बैंक दर कहलाता है। रेपो दर, वाणिज्यिक बैंक जब अल्पकालीन अवधि के लिए रिजर्व बैंक से ब्याज दर पर नकदी प्राप्त करते हैं, ऋण लेते हैं, उसे रिवर्स रेपो रेपो दर कहलाती है। रिवर्स रेपो दर अल्पकालीन अवधि के लिए जब वाणिज्यिक बैंकों के पास पैसा अधिक हो जाता है और वो उन वो लोन किसी को नहीं दे पाते हैं तो वो रिजर्व बैंक के पास अपनी जमा को रखते हैं, उसे रिवर्स रेपो दर कहते हैं। इस प्रक्रिया द्वारा बाजार में मुद्रा की आपूर्ति में कमी लाई जाती है। नकद आरक्षित अनुपात, वाणिज्यिक बैंक द्वारा अपनी कुल जमा राशि का वह भाग जिसे रिजर्व बैंक के पास अनिवार्य रूप से जमा करना पड़ता है उसे नकद आरक्षित अनुपात कहते हैं। इसकी दर जितनी ऊंची होती है बैंकों की साख सर्जन क्षमता उतनी ही कम होती है। जिस बैंक के जितने ज़्यादा रुपए रिजर्व बैंक के पास रिजर्व रहते हैं उस बैंक के डूबने की संभावना उतनी ही कम होती है, उस बैंक के शेयर्स उतने ही ऊंचाई पर होते हैं। वैधानिक तरलता अनुपात, किसी भी वाणिज्यिक बैंक में कुल जमा राशि का वह भाग जो स्वर्ण व विदेशी मुद्रा में अपने पास अनिवार्य रखना होता है उसे वैधानिक तरलता अनुपात कहा जाता है। ये सुरक्षा की दृष्टि से विदेशी मुद्रा और स्वर्ण के रूप में बैंक को अपने पास रखना होता है। आधार दर प्रणाली, यह वह दर होती है जिसके नीचे कोई भी बैंक किसी को भी नीचे इस दर से नीची दर से नीचे कोई उधार नहीं दे सकता, लोन नहीं दे सकता है। इससे रिजर्व बैंक डिसाइड करता है कि ब्याज दर कम रखनी है या ज़्यादा रखनी है, वो बाजार की स्थिति पर निर्भर करता है। आज के लिए बस इतना ही और अंत में यही कहना चाहूँगा कि हारा वही जो लड़ा नहीं। धन्यवाद।